हलो फ्रेंड्स मासल शब्र उसेन और वाचिंग फीजियो टॉक दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एपलेज मैनिवर के बारे में जैसा कि हमने हमारी प्रीविएस वीडियो में आपको बताया था बिनाइन पेराउक्जिसमल पोजिशनल वर्टाइगों के ब मोशन होता है आपकी बोड़ी का मूवमेंट होता है तो आपको चक्कर आते हैं जैसे कि पेशन जब करवट लेता है या करवट चेंज करता है और जैसे ही वो उठता है तो उसको चक्कर आते हैं या तो फीमेल जब जाडू लगा रही होती है और सड़नली उपर देखती है तो उनको चक्कर आते हैं, या आप शावर में नहा रहे हैं, जैसे या आप सर नीचे करके उपर की तरफ देखते हैं, तो आपको चक्कर आते हैं, तो दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे apples maneuver के बारे में, कि जब patient को चक्कर आ रहे हूं, तो आप applies maneuver करके उनके चक्कर को काफी हद तक कम कर सकते हैं उनके वल्टाइगो को काफी हद तक कम कर सकते हैं तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे step by step procedure के कैसे आपको applies maneuver करना है तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को करने के लिए सबसे पहले आपको पेशन को इंस्ट्रक्ट करना होगा कि वो अपने स्पैक्स को उतार ले उसके बाद आपको पेशन की जो नेक है उसको 45 डिग्री रोटेट करना होगा तो सबसे पहले आपको 45 डिग्री 90 डिग्री नहीं करना है सिर्फ 45 डिग्री आपको पेशन की नेक रखना है और आपको पेशन को लेटने के लिए बोलना है तो जैसे ही पेशन लेटेगा इस प्रकार आपको पेशन को लेटाना है कि उसका जो सर है वो थोड़ा बैट से बाह और उसके बाद 45 डिगरी में रखते हुए पेशन्ट की नेट को थोड़ा सा आपको एक्स्टिंग्शन में लेना है और 20 तु 30 सेकेंड आपको इस पोजिशन को होल्ड करना है इस दोरान पेशन्ट की जो आँके हैं वो सरासर हिलेगी जिसको के हम निस्टेगमस कहते हैं अग आपको पेशन्ट के सर को अपोजिट साइड में घुमा देना है 45 डिगरी और इसको भी इस पोजिशन को भी आपको ट्वांटी तु 30 सेकेंड्स होल्ड रखना है स्लाइट एक्स्टिंशन देना है और अब आपको पेशन्ट को इसी पोजिशन में इंस्ट्रक्ट करना है क यह 45 डिगरी नेक को रखते हुए पेशन्ट को वापिस से बैठ जाना है तो जैसे कि आप देखेंगे 45 डिगरी के अंदर ही आपको पेशन्ट को लिटाना है और 45 डिगरी के अंदर ही आपको पेशन्ट को बिठा देना है तो इस दौरान पेशन्ट को अगर चक्कर बढ़ जाते हैं तो आप इस manual को उसी जगे रोक देंगे और आप इस manual के बाद यह notice करेंगे कि patient के जो चक्कर है वो काफी हद तक कम हो जाते हैं इस manual को आपको दिन में दो या तीन बार करना होता है जिससे patient का वरटाईगो कंट्रोल हो जाता है तो दोस्तो आज की वीडियो में आप पर आई बटन में इसका लिंक मिल जाएगा तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी निचे कमेंट सेशन बताना बिल्कुल ना बूलें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बूलें थैंक यू पर वाचिं फीजियो आर टॉक